तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आ, मैं आपको बताने वाला हूं कि data processing क्या है, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं what is data processing. और ये बहुत ही इम्पोर्टेंट पॉइंट है, मैं आपको बता दूं, क्योंकि इससे बहुत सारे क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। और ये जो कंप्यूटर का फर्स्ट चैप्टर का सबसे मेन पॉइंट ये है कि what is data processing, यानी कि data processing कैसे वर्क करता है, कैसे डाटा को कलेक्ट करता है, कैसे डाटा को समराइज करता है, कैसे डाटा मैनिपुलेशन होता है, यानी कि ये बहुत ही इम्पोर्टेंट पॉइंट है। तो अगर आप कंप्यूटर के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो ये वाली वीडियो तो आपको कंप्लीट देखनी ही चाहिए, क्योंकि इस वीडियो में मैंने काफ़ी डिटेल में समझाने की कोशिश किया है, काफ़ी अच्छे तरीके से हिंदी में समझाने की कोशिश किया है, ताकि आपको हर एक पॉइंट आपको क्लियरली समझ में आ जाएगा। क्योंकि मैंने बहुत सारे पॉइंट पे रियल लाइफ एग्जांपल देने दिया है, जिसके ज़रिए आपको हर एक चीज़ आसानी से समझ में आने वाली है। तो अगर आप कंप्यूटर के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो यार डेफिनेटली ये वीडियो आपको कंप्लीट देखना चाहिए, ताकि आपको कोई भी दिक्कत ना हो। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि यार अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो यार सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दो, ताकि हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। क्योंकि मैं अब इस चैनल पे यार बहुत ही बेहतरीन कंटेंट लेकर आने वाला हूँ। तो अगर आप मेरा सपोर्ट करते हो तो मैं भी डेफिनेटली आपके लिए बहुत ज़्यादा सपोर्ट करने वाला हूँ, बहुत ज़्यादा कंटेंट आपके लिए फ्री में लाने वाला हूँ। क्योंकि मैं आपको यहाँ पे जीरो से लेके हाई लेवल तक, यानी कि ओ लेवल तक मैं आपको कंप्यूटर पढ़ाने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहला जो हमारा मेन पॉइंट है वो है what is data processing. ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट पॉइंट है और ये कंप्यूटर के अंदर भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट पॉइंट है, क्योंकि यहीं से मेन स्टार्ट होता है कि एक्चुअल में कंप्यूटर कैसे डाटा को ऑर्गेनाइज करता है, कैसे डाटा को कलेक्ट करता है, कैसे डाटा को प्रोसेस करता है, ठीक है। उसके बाद जो सेकंड पॉइंट वो है important question for any exam. दोस्तों, हम जब भी कोई भी चीज़ पढ़ते हैं तो अपने एग्ज़ाम के लिए पढ़ते हैं, तो डेफिनेटली आपको मैं इस वीडियो में आपको बहुत ज़्यादा आपको क्वेश्चन बताने वाला हूं कि जो कि बहुत सारे एग्ज़ाम में पूछे जा चुके भी हैं और पूछे जाते हैं। और, और अपने पास से मैंने बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे डिज़ाइन किया है कि आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करे, क्योंकि अब जो क्वेश्चन आ रहे हैं बिल्कुल लॉजिकल तरीके से आ रहे हैं, आपको जल्दी मिलेगा नहीं खोजने पे। तो इसलिए मैंने बहुत ही अच्छे तरीके से क्वेश्चन भी मैंने आपको यहाँ पे प्रोवाइड करने की कोशिश किया है। उसके बाद जो थर्ड पॉइंट है दोस्तों वो है PDF नोट, उसके बाद से फ्री टेस्ट। दोस्तों ये जो है PDF नोट और तो फ्री टेस्ट, अगर आप कमेंट करते हो कि हाँ मुझे PDF नोट चाहिए तो मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। और टेस्ट भी मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा अगर आप कमेंट करते हो तो, क्योंकि दोस्तों अगर आप मेरा सपोर्ट करोगे तो डेफिनेटली मैं आपका बहुत ज़्यादा सपोर्ट करने वाला हूँ। अगर आप कंप्यूटर के बारे में नॉलेज लेना चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, ठीक है। तो चलिए अब हम अपने अप-, अगले पॉइंट पे बढ़ते हैं और समझेंगे पूरा डिटेल में कि data processing क्या है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे हम बढ़ते हैं। तो देखिए यहाँ पे जो हमारा पॉइंट है वो है data processing, और इसको हम पूरा डिटेल में समझने वाले हैं, जो कि मैंने यहाँ पे हिंदी में टाइप करके रखा है ताकि आपको बहुत ही आसानी से समझ में आ जाए। तो सबसे क्या पहले क्या कह रहा है कि बड़े और विशाल पैमाने पर data processing के लिए और सूचना तैयार करने के लिए कंप्यूटर का प्रयोग किया जाता है। इसमें डाटा इकट्ठा करना, उसका विश्लेषण करना और सूचना प्राप्त करना बहुत आसान हो जाता है। जैसे कि यहाँ पे एग्जाम्पल में मैंने लिया है आधार कार्ड। दोस्तों आधार कार्ड आज के समय में एक ऐसा आपका आईडी प्रूफ हो गया है जिसके ज़रिए आपका बहुत सारा डिटेल निकल सकता है। जैसे कि आपका बैंक अकाउंट का पता चल सकता है, आपके मोबाइल नंबर का पता चल सकता है, आपके, अ, जैसे कि राशन कार्ड हो गया, या फिर आपकी मार्कशीट हो गई, या फिर आपकी कोई भी डॉक्यूमेंट है, हर एक डॉक्यूमेंट को आधार कार्ड से जोड़ा जा रहा है, जिसके ज़रिए अगर आप कोई भी समस्या आती है या फिर कभी भी आपको कुछ खो जाता है तो आप आधार कार्ड के ज़रिए आप अपना डाटा बिल्कुल रीसेट कर सकते हैं, बिल्कुल दोबारा पा सकते हैं। तो ये है दोस्तों data processing. मतलब कि data processing में क्या होता है कि आपके हर एक डाटा को कलेक्ट किया जाता है, इकट्ठा किया जाता है और उसका कहीं ना कहीं उसका प्रयोग भी किया जाता है। जैसे कोई भी कार्य होता है तो आपका सबसे पहले आधार कार्ड नंबर मांगा जाता है, जिसके ज़रिए आपका पूरा डिटेल उस बंदे के पास चला जाता है, जो कि उसका अच्छे तरीके से यूज कर सके, ठीक है। अब इसके आगे हम बढ़ते हैं कि इसके प्रोसेसिंग यानी कि data processing के चरण क्या है, कि किस प्रकार से data processing कैसे कैसे किस किस स्टेप में काम करता है, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और कहीं ना कहीं वहीं से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो चलिए हम अपने थर्ड पॉइंट पे चलते हैं। तो दोस्तों देखिए हम आ गए हैं अपने यहाँ पे स्टेप ऑफ data processing, और जहाँ जिसको हिंदी में बोलते हैं data processing के चरण। और एक कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगर आप कंप्यूटर सीखना चाहते हो या फिर पढ़ना चाहते हो तो ये पॉइंट आपके लिए भी बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे सबसे पहला जो data processing करने का जो सबसे पहला पॉइंट है वो है डाटा कलेक्शन, यानी कि डाटा संग्रह। इसमें क्या है कि दोस्तों डाटा को संग्रह किया जाता है, कलेक्ट किया जाता है। जैसे कि अगर कोई हमारा डाटा लेना चाहता है तो सबसे पहले क्या करेगा कि हमारा डाटा लेगा किसी न किसी तरीके से। जैसे कि हम कोई यहाँ पे ऑनलाइन फॉर्म भरते हैं, यहाँ पे रियल लाइफ में मैंने एग्जांपल लिया, जैसे कि आप कोई फॉर्म अप्लाई करते हो तो उसमें क्या भरते हो, अपना नाम भरते हो, अपना डेट ऑफ बर्थ भरते हो, या फिर अपना एड्रेस भरते हो, उसके बाद से अपना आधार कार्ड नंबर और बहुत सारे उसमें आपको डिटेल देना होता है, जैसे कि आपके मार्कशीट का रोल नंबर हो गया या फिर उसका परसेंटेज हो गया।
ठीक है। तो ये सब किसके अंतर्गत आता है? ये सब आता है डाटा कलेक्शन के अंदर आता है, ठीक। उसके बाद से सेकेंड पॉइंट है डाटा ऑर्गेनाइज, यानी कि हिंदी में इसको बोलते हैं व्यवस्थित करना। इसमें क्या होता है कि देखिए यहाँ पे रियल लाइफ एग्जांपल है कि separate on the basis of percentage या फिर सिमिलैरिटी, यानी कि इसमें क्या करता है कंप्यूटर कि आपने जो भी डाटा दिया है, ठीक, उसके बाद से बहुत सारे बंदे होंगे, बहुत सारे लड़के अपना ऑनलाइन फॉर्म भरते हैं, तो किसी का परसेंटेज कम होता है या फिर कोई कॉमर्स साइड से होता है या फिर कोई साइंस से होता है कि या फिर कोई आर्ट्स से होता है। तो उसमें क्या करता है कंप्यूटर, सबके परसेंटेज जो सिमिलर टाइप में होता है, जैसे कि बहुत से लोगों का 95% है, बहुत से लोगों का 75% है, बहुत से लोगों का 80% है, तो उस 80% वाले को एक तरफ रखता है, उसके बाद से 90% वाले या फिर 95% वाले को एक साइड रखता है, ताकि उसको जब भी, भी कोई ज़रूरत पड़े तो वह दन से उसमें जाएगा और देखेगा हाँ पहले इसका नाम, नाम आना चाहिए पर नब्बे परसेंटेज वालों का। तो इसलिए इसमें जो सेकेंड पॉइंट है वो है डाटा ऑर्गेनाइज, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आ रहा होगा। उसके बाद से थर्ड पॉइंट डाटा कंबाइन, यानी कि डाटा को जोड़ना। अब इसके नाम से ही पता चल रहा है कि डाटा को जोड़ना से क्या मतलब है। तो देखिए यहाँ पे एग्जाम्पल में है कि कंबाइन सिमिलर डाटा, जैसे कि साइंस, कॉमर्स, आर्ट्स, ठीक है। तो इसमें दोस्तों क्या होता है कि इसमें देखा जाता है कि हाँ कौन सा बच्चा साइंस का है या फिर कौन सा बच्चा कॉमर्स का है या फिर कौन सा आर्ट्स का है। अगर हम इसको अलग-अलग रखते हैं तो कहीं ना कहीं हमें वो ढूँढने में बहुत ज़्यादा आसानी होगी। सही बात है कि अगर आपको ही बोल दिया जाए कि बहुत सारे स्टूडेंट हैं और उसमें से कोई कॉमर्स का घुस गया है, कोई साइंस का घुस गया है या फिर कोई आर्ट्स का घुस गया है, तो आपको उन सबों को अलग करने में थोड़ा सा खोजने में समस्या आ सकती है, ये बिल्कुल रियल है, ठीक। अगर वहीं आप शुरू में ही उनको अलग-अलग अगर आप बैठाते हो तो उसमें आपको खोजने में कोई समस्या नहीं होगी, ये चीज़ें बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगी। तो सेम टू सेम कंप्यूटर भी वही कार्य करता है। उसके बाद जो फर्स्ट फोर्थ पॉइंट है कंप्यूटर का, वो है डाटा सॉर्टिंग। यानी डाटा सॉर्टिंग का मतलब है स्कैंडिंग या फिर डिस्केंडिंग ऑर्डर में। यानी कि स्कैंडिंग या डिस्केंडिंग ऑर्डर का मतलब है दोस्तों यहाँ पे, जैसे कि अगर वन टू थ्री फोर ऐसे वह डाटा को अरेंज करेगा, इकट्ठा करेगा, या फिर नीचे से वह जैसे कि दस नौ आठ इस तरह से कर सकता है। या फिर आप देखे होंगे अपने कॉलेज में या फिर स्कूल में कि जिस बच्चे का नाम ए से होता है उसका नाम पहले होता है, जिसका बी से होता है उसके बाद में होता है, जिसका लास्ट में जैसे कि भी से हो गया या फिर वाई से हो गया तो उसका लास्ट में नाम जाता है, ताकि वहाँ पे किसी भी प्रकार से कोई भी दिक्कत ना हो किसी के नाम खोजने में। जैसे अगर कोई बोलेगा कि मेरा नाम जैसे कि vijay है, तो दन से अगला देखेगा अरे नीचे होगा इसका नाम, तो दन से वो नीचे जाएगा, क्योंकि उसको ऐसा करने में टाइम नहीं लगेगा और उसको बहुत ज़्यादा आसान लगेगा खोजने में, ठीक। तो सेम टू सेम इसी तरह कंप्यूटर भी कार्य करता है और डाटा को इसी प्रकार से अरेंज करता है।
उसके बाद से फिफ्थ है data manipulation, यानी कि डाटा का हेर फेर करना। यानी कि इसके हेडिंग से ही पता चलता है कि डाटा में जैसे कि किसी का नाम में कोई दिक्कत हो गई, किसी की डेट ऑफ बर्थ गलत हो गई या फिर किसी का एड्रेस गलत हो गया, तो उसमें क्या किया जाता है कि उसमें अपडेट करने का ऑप्शन दिया जाता है या फिर उसको हटाने का या फिर उसमें से डिलीट करने का ऑप्शन दिया जाता है। तो ये सब किस में आता है, data manipulation में आता है, जिसमें कि आप कोई भी सुधार करा सकते हैं या फिर कोई भी समस्या हो उसमें कुछ चीज़ हटाना है तो उससे हटा सकते हैं। उसके बाद से जो सेकेंड यहाँ पे जो सिक्स पॉइंट है वो है डाटा समराइजेशन, ठीक है, डाटा संक्षेपण। तो इसमें दोस्तों क्या है कि इसमें आपका एक कंप्लीट डाटा जनरेट हो जाता है, क्योंकि कोई भी समस्या होती है तो उसको पहले हम लोग किसमें डाटा मैनिपुलेशन में देख लेते हैं कि हाँ कोई गलती तो नहीं है। गलती होने के बाद हम फाइनल सबमिट करते हैं या फिर आपका डाटा फाइनल वो सबमिट हो जाता है, उसको हम कहते हैं डाटा समराइजेशन। यानी कि जो डाटा का लास्ट पॉइंट है वो है डाटा समराइजेशन। इसके बाद अब आप अपने डाटा को ना ही डिलीट कर सकते हैं, ना ही उसमें कोई चेंज कर सकते हैं, ना ही ना ही कोई अपडेट कर सकते हैं। तो हमारा क्या कहलाएगा, मेन डाटा कहलाता है, ठीक है। तो फ्रेंड्स अगर आप इसे हिंदी में पढ़ना चाहते हैं पूरा डिटेल में और जानना चाहते हो कि इस इसमें से किस प्रकार से क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो आपको अपने गूगल में सर्च करना होगा www.ysit.in, जो कि हमारी वेबसाइट है, जहां पे आपको पूरा हिंदी में डिटेल में आपको इसके बारे में पढ़ने को मिलेगा। और भी बहुत सारे कंटेंट आपको हिंदी में कंप्यूटर से रिलेटेड पढ़ने को मिलेंगी, जो कि आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। तो आप उसको सर्च करके आप पढ़ सकते हैं, या फिर इसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे, दे दूंगा, जहां से आप जाके हमारी वेबसाइट पे विजिट कर सकते हो और वहां से बहुत सारा फ़ायदा उठा सकते हो। तो उम्मीद करता हूं फ्रेंड्स इस वीडियो को काफ़ी अच्छे लगे होंगे। तो यार प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिए और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो यार सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ताकि हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। क्योंकि मैं अब इस चैनल पे बहुत ही बेहतरीन कंटेंट लेकर आने वाला हूँ, जो कि आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं आपसे एक और नए वीडियो में। तो लग जाए हिंद, वंदे मातरम।